हेलो एवरीवन, मैं अंकुर बाबेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel magnet brains Hindi medium पर। एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको मिलती है निःशुल्क शिक्षा। यहां पर आपको किसी प्रकार का कोई सब्सक्रिप्शन नहीं खरीदना है, कोई कूपन कोड नहीं लगाना है। सभी वीडियोस मिलेंगे बिल्कुल निःशुल्क, वो भी क्वालिटी कंटेंट और बेस्ट फैकल्टीज के साथ। तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे। इस वीडियो के अंदर हम Prathmik Aankadon Ke Sadhan के बारे में बात करने वाले हैं, मतलब कि सोर्स ऑफ प्राइमरी डेटा कैसे कैसे हम कलेक्ट करते हैं। क्लासिफिकेशन हमने पहले देख लिया था, अभी हम क्या बात करें, कैसे कैसे सोर्स ऑफ प्राइमरी डेटा को हम कलेक्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें Prathmik Aankadon Ke Sadhan क्या होंगे, तो चार पांच आपने टाइप देखे थे। जैसे हम देखें व्यक्तिगत प्रक्षेपण, फिर आपने देखा था साक्षात्कार, फिर अगर आपको याद होगा तो आपने देखा था यहाँ पर प्रश्नावली, अनुसूची, और फिर अगर याद होगा तो अन्य विधियां। ये हमने कुछ यहाँ पर चीजें देखी हुई थी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर व्यक्तिगत प्रक्षेपण, प्रेक्षण से, है ना। व्यक्तिगत प्रेक्षण क्या है? यह सूचनाओं के उस संग्रह की ओर संकेत करता है जो व्यक्तिगत और व्यक्तियों के समूह द्वारा क्षेत्र में प्रत्यक्ष प्रेक्षण द्वारा एकत्र की जाती है। मतलब क्या है कि ये जो लोगों के द्वारा प्रेक्षित की जाती है उन सूचनाओं के संग्रह की तरफ ये इंगित करता है, उन सूचनाओं की तरफ ये ध्यान दिलाता है। क्षेत्र क्या है? तो सर्वेक्षण के द्वारा भू आकृति के लक्षण, मतलब क्या करेंगे, भू आकृति के जो लक्षण है तो सर्वेक्षण के द्वारा हमने वो उसको नोट डाउन कर लिया। अपवाह प्रारूप किस तरीके का, अपवाह प्रारूप का मतलब क्या हो जाता है कि जो नदियां हैं उनका प्रारूप कैसा है बहने का, मतलब इस तरीके से बह रही है क्या, अगर इसको कहते हैं है ना, तो ये इस तरीके से बह रही है क्या, इसको वृक्षाकार कहेंगे। तो ऐसे अपवाह प्रारूप के बारे में हमें यहां पर बात करनी पड़ती है, उनको देखना पड़ता है। मिट्टी कितने टाइप की मिट्टी है हम पढ़ चुके हैं पिछली क्लासेस में, काली मिट्टी है ना, लाल पीली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी है ना, तो ये सब मिट्टियों के बारे में। वनस्प प्राकृतिक वनस्पति के प्रकारों के साथ साथ जनसंख्या की संरचना, मतलब आपको जो नेचुरल वेजिटेशन है उसके बारे में पता करना है। साथ ही साथ जनसंख्या की संरचना है ना, जो कंपोजिशन ऑफ पॉपुलेशन है वो कैसा है, कहां पर ज्यादा है कहां पर कम है। कई बार लिखते हैं कि वहां का क्या कितने, आप देखते हैं पहाड़ों में जो लोग हैं उनकी जनसंख्या घनत्व तो कम है, मैदानी भाग में जाता है, तो ये सारी बात है। लिंगानुपात मतलब सेक्स रेशियो, कितने पुरुषों पर कितनी महिलाएं हैं, इसके बारे में भी जिक्र यहां पर किया जाएगा। साक्षरता लिटरेसी मतलब कितने लोग पढ़े हैं कितने लोग नहीं पढ़े हैं, ये सारी बातें कैसी हैं, व्यक्तिगत प्रेक्षण के माध्यम से हम कलेक्ट कर पा रहे हैं। परिवहन संचार के साधन, नगरीय और ग्रामीण अधिवास, मतलब शहर और गांव में जो आपके घर हैं, मकान हैं या जो आपका अधिवास है उनके बारे में जानकारी, इनके बारे में सूचनाएं एकत्रित की जाती हैं व्यक्तिगत तरीके से। फिर भी व्यक्तिगत प्रक्षेपण करते समय उसमें सम्मिलित व्यक्ति व्यक्तियों को निष्पक्ष मूल्यांकन के लिए विषय का सैद्धांतिक ज्ञान और वैज्ञानिक दृष्टिकोण होना चाहिए। मतलब जब आप व्यक्तिगत तरीके से आप डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, सर्वेक्षण करने गए हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि आप तो एक सैद्धांतिक तरीके से काम करें, वैज्ञानिक दृष्टिकोण भी हो और निष्पक्ष तरीके से काम करें। ऐसा नहीं कि किसी चीज में पक्षपात हो सकता है तो आपने अपने वालों के नाम घटा बढ़ा दिए, ये नहीं, बिल्कुल निष्पक्ष तरीके से काम हो तो व्यक्तिगत प्रक्षेपण कहलाएगा।
साक्षात्कार में कैसे आप प्राथमिक प्राथमिक जो डाटा आता है तो कैसे साक्षात्कार से होगा। इस विधि में शोधकर्ता उत्तर देने वाले से प्रत्यक्ष सूचना संवाद और बातचीत द्वारा प्राप्त करता है। मतलब सीधे, जैसे आपको मुझसे कुछ पूछना है आप मुझसे पूछ लेंगे और मैं आपको जवाब दे दूंगा तो एक साक्षात्कार हो जाएगा, इसमें सीधे आपको जवाब मिल जाएगा। फिर भी साक्षात्कारकर्ता को क्षेत्र के लोगों से साक्षात्कार करते समय कुछ सावधानियां रखनी पड़ती हैं। ये इस प्रकार है। लोगों से साक्षात्कार द्वारा जिन सूचनाओं को इकट्ठा करना है उन विषयों की एक परिशुद्ध सूची तैयार कर लेनी चाहिए। साक्षात्कार लेने वाले व्यक्ति व्यक्तियों को सर्वेक्षण के उद्देश्यों के बारे में स्पष्ट जानकारी होनी चाहिए। साक्षात्कार लेने वाले व्यक्ति और व्यक्तियों को सर्वेक्षण के बारे में क्या हो, स्पष्ट जानकारी होनी चाहिए। कोई भी संवेदनशील प्रश्न पूछने से पहले उत्तर देने वालों को विश्वास में लेना चाहिए, है ना। मतलब जो उत्तर देने वाले हैं उनको कॉन्फिडेंस पर लेना चाहिए, उसे यह विश्वास दिलाना चाहिए कि गोपनीयता बनाई जाएगी, बनाई रखी जाएगी, गोपनीयता को भंग नहीं करेंगे। अगला क्या है, अनुकूल वातावरण होना चाहिए जिससे उत्तर देने वाले बिना झिझक के तथ्यों को स्पष्ट कर सके, बहुत सटीकता से, बहुत सिस्टमेटिक तरीके से आंसर वहां पर दे सके। प्रश्नों की भाषा साधारण हो, मतलब आप ऐसे तीखे सवाल नहीं पूछें, आपको कठिन सवाल ही पूछना तो भाषा एकदम साधारण हो कि सामने वाले को चुभे ना। और शिष्ट होनी चाहिए, मतलब बहुत आदरपूर्वक तरीके से आप पूछें, चाहे जितना कठिन सवाल पूछें लेकिन साधारण और शिष्टता के तरीके से पूछें, जिससे उत्तर देने वाला प्रेरित होकर सहज ही प्रश्नों के प्रश्नों संबंधित सूचना देने के लिए सहमत हो जाए, उसे तकलीफ ना हो किसी प्रकार की। ऐसे प्रश्नों को पूछने से बचना चाहिए जिससे उत्तर देने वाले के आत्मसम्मान अथवा धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचती हो। तो ऐसे प्रश्न ना पूछें कि जो आत्मसम्मान और धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाती हैं, तो उनको नहीं पूछेंगे, इनको ना पूछा जाए। साक्षात्कार के अंत में उत्तर देने वालों से पूछना चाहिए कि वह सूचना दे चुके हैं, इसके अतिरिक्त और क्या जानकारी दे सकते हैं। मतलब लास्ट में कंक्लूड जब हम कर देंगे कि ये तो आपका इंटरव्यू हो गया, इसके अलावा आपको और क्या लगता है, कोई और ऐसी बात जो आप इंटरव्यू में नहीं कह पाए उसको आप ऐसे कह सकते हैं, तो ये बात पूछनी चाहिए। उन्हें आपके लिए अपना बहुमूल्य समय प्रदान करने के लिए धन्यवाद और कृतज्ञता ज्ञापित करनी चाहिए, मतलब उनका धन्यवाद करना चाहिए, उनके लिए कृतज्ञता दिखानी चाहिए कि भाई आप आए, आपने बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा इंटरव्यू हुआ, ऐसे thank you thank you आपको करना चाहिए। ये बातें साक्षात्कार में ध्यान रखें। प्रश्नावली अनुसूची का मतलब क्या हो गया, तो इस विधि में साधारण प्रश्नों और उनके संभावित उत्तर एक सादे कागज पर लिखे जाते हैं। उत्तर देने वाले को दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर पर निशान लगाना, मतलब multiple type, multiple choice type हो गया, एमसीक्यू है ना, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो गया। कई बार प्रश्नावली में संरचनात्मक प्रश्नों का एक समूह लिखा रहता है। उत्तर देने वालों के विचार जानने के लिए पर्याप्त स्थान दिया जाता है ना, मतलब क्या है कि अगर उसके कुछ विचार जानने हैं तो उसमें पर्याप्त जगह छोड़ दी जाएगी। यदि केवल वृत्तांत वृत्तांत प्रश्नों के माध्यम से लोगों के विचारों को एकत्र करने की जरूरत है तो इसे प्रश्नावली कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, इसको प्रश्नावली कहा जाता है। प्रश्नावली में सर्वेक्षण के उद्देश्य स्पष्ट रूप से उल्लेखित होने चाहिए।
यह विधि जो है वो बड़े क्षेत्रों के सर्वेक्षण के लिए उपयोगी होती है। जब बहुत बड़े क्षेत्र का सर्वेक्षण करना है तो उस टाइम पर आप प्रश्नावली वाली विधि का उपयोग करते हैं। प्रश्नावली को दूरवर्ती क्षेत्रों में भेजा जाता है, फिर वहां से वहां के लोगों के आंसर ले लिए जाते हैं, हमको जवाब मिल जाते हैं। दूरवर्ती क्षेत्रों में हमारा सर्वेक्षण आसानी से प्रश्नावली के माध्यम से हो जाता है। जिसे आपने देखा हो कई बार सर्वेक्षण वाले करने आते हैं, उसमें फॉर्म भरे होते हैं, उसमें हम टिक करते हैं, नीचे दो तीन लाइनें लिखी होती हैं कि आपका सजेशन कुछ है क्या, तो लिख सकते हैं। इस विधि की सीमा यह है कि आवश्यक सूचनाओं को उपलब्ध कराने के लिए केवल साक्षर और शिक्षित लोगों से ही संपर्क किया जा सकता है। अनपढ़ व्यक्ति बिना पढ़े उसमें टिक नहीं कर पाएगा, तो साक्षर व्यक्ति ही इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। प्रश्नावली से मिलती जुलती जिसमें जांच पड़ताल से जुड़े प्रश्न दिए रहते हैं उसे क्या कहते हैं, उसको ही अनुसूची कहा जाता है। प्रश्नावली और अनुसूची में केवल यह अंतर होता है कि प्रश्नावली में उत्तर देने वाला प्रश्नावलियों को स्वयं भरता है, जबकि सूची में परिगणक उत्तर देने वाले से प्रश्न पूछकर स्वयं भरता है। जैसे आपने जनगणना का देखा होगा ना, घर में कितने मेंबर है, पांच, महिलाएं कितनी है, इतनी, पढ़े लिखे कितने, कच्चा मकान है कि पक्का मकान है, पक्का मकान है, जानवर है कि नहीं है, कोई कौन कौन कमाता है, ऐसे सवाल टिक करते हैं तो पूछ कर पूछ लेना। जबकि प्रश्नावली में आपको ही भरना पड़ेगा, लेकिन अगर आप अनुसूची में देखें तो जो परिगणक जाएगा वो आपसे पूछ पूछ के भर लेगा। प्रश्नावली की तुलना में अनुसूची का मुख्य लाभ यह है कि इसके द्वारा सूचना शिक्षित और अशिक्षित दोनों ही उत्तर देने वालों से एकत्रित की जाती है। किसमें? प्रश्नावली में। एक अनुसूची को भरने के लिए गणनाकर्ता को पूरी तरह प्रशिक्षित होना चाहिए, उसको ट्रेंड होना चाहिए, तभी जाकर वो आ, आपकी जो सूची है उसको भर पाता है। मृदा और जल के गुणों से संबंधित आंकड़े सीधे क्षेत्र से मृदा किट और जल गुणवत्ता किट का उपयोग करते हुए उनकी विशेषताओं को माप करें। अलग तरीके हैं, अलग विधियां हैं जिनसे हम क्या करते हैं, आंकड़े कलेक्ट करते हैं। इसी तरह क्षेत्र, इसी तरह के क्षेत्र जो है वैज्ञानिक वैज्ञानिक के उपयोग से फसलों, वनस्पति के स्वास्थ्य के बारे में आंकड़े इकट्ठे करना, कहीं पर क्या है फसल, कोई बीमारी क्या लग रही है, इन सब का डाटा इकट्ठा करना, तो ये अन्य अन्य विधियां हो जाएंगी। जैसे आप देख रहे हैं सर्वेक्षण कर रहा है एक आदमी किसान का, है ना, तो फसल के स्वास्थ्य का माप ले रहा है, तो ये क्या है, इस तरीके से भी डाटा इकट्ठा किया जाता है। तो ये हमने प्राथमिक जो आंकड़े हैं उनके स्रोत के बारे में, उनके साधन के बारे में बात करी। Magnet Brains अपनी हाई क्वालिटी एजुकेशन साथ ही साथ निःशुल्क शिक्षा के लिए जाना जाता है। हमारे द्वारा बहुत सारे कोर्स ऑफर किए जाते हैं, इनके सभी वीडियोस आपको मिलेंगे हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर, हमारी वेबसाइट पर, हमारे एप्लीकेशन पर, बिल्कुल निःशुल्क। बुक एंड ई बुक प्राप्त करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। इसके अलावा आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम के माध्यम से। ये वीडियो आप देखना है magnet brains के Hindi channel magnet brains Hindi medium पर, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जमकर शेयर करें। धन्यवाद।